जनसाधारन भी जनता भी काफी हद तक इस मास्क का इस्तिमाल कर रही है इसका लाब यह है कि यह disposable है आप इसे same day जो है वो dispose of करेंगे और disposal के लिए इसे properly बंग करके एक covered जगा पर आपको इसे रखना है ऐसा नहीं है कि इस मास्क को आपने सारा दिन इस्तिमाल किया और जहां आपका मन आया वहाँ पे उसको फैंक दिया क्योंकि उससे संक्रमन फैलने का खत्रा दूसरे लोगों के लिए रहेगा क्योंकि हमें ये समझना है कि जो हमारा नाक से उपर के portion से लेके जो मू है हमारा ये आखे नाक और मू ये तीन भाग हमारे शरीर के ऐसे हैं जिन से आप संक्रमन फैलाएंगे भी और संक्रमन को ग्रहन भी करेंगे सो बेसिक कॉंसेप्ट ये है कि इस एरिया को जितना जैदा से जैदा आप प्रॉपरली प्रोटेक्ट करके रखेंगे उतने आप खुद सेफ रहेंगे और उससे भी जैदा महतुपूर्ण चीज ये है कि आपके जो सगे संबंधी यार दोस्त या जिन लोगों से आप रोजाना मिलते रहते हैं वो भी उतने ही सेफ रहेंगे सो सब को सेफ रखने के लिए मास्क पहनना आज की तारीख में सबसे महतुपूर्ण कार्या है और मेरा आप सब लोगों से हाथ जोड़कर विनम्र आग्रह रहेगा कि मेहरबानी करके ये सुनिश्चित करें कि बिना मास्क के कहीं भी किसी भी जगा पर ना जाएं क्योंकि आज की तारीख में अगर हम कोरोना से लड़ाई लड़ सकते हैं तो मास्क उसमें हमारा सबसे बड़ा हत्यार है